Welcome to INEXT exam. आज है 28 मार्च 2023 और 28 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। रंगमंच यानी कि थिएटर। थिएटर से लोगों में कई तरह की प्रतिभाएं डेवलप होती हैं। एक तो पब्लिक के सामने बोलने की प्रतिभा डेवलप होती है, अपने अंदर जो इनर टैलेंट छिपा होता है उसको प्रेजेंट करने की प्रतिभा डेवलप होती है। तो थिएटर के महत्व को कई चीज़ों से परखा जा सकता है और इस महत्व के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार के वर्ल्ड थिएटर डे की थीम क्या है? Theatre and the culture of peace. क्या है? Theatre and the culture of peace. अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया गया। 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे और विश्व गौरैया दिवस मनाया गया। 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस और नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया गया और 25 मार्च को अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो।
और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रूस ने किस देश में परमाणु हथियार तैनात करने की घोषणा की है? तो रूस ने अभी बेलारूस में परमाणु हथियार तैनात करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। रूस यूक्रेन युद्ध के बाद अब रसिया ने बेलारूस में परमाणु हथियार तैनात करने की घोषणा की है। अब बेलारूस, तो ये है मैप में बेलारूस। बेलारूस की कैपिटल क्या है? मिन्स्क। बेलारूस की करेंसी क्या है? बेलारूसियन रूबल। और बेलारूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अलेक्जेंडर लुकाशेंको। कौन है? अलेक्जेंडर लुकाशेंको। अब परमाणु हथियार रसिया तैनात करेगा तो अभी एफ ए टी एफ ने रसिया की सदस्यता को रद्द कर दिया है। अक्टूबर माह में भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता रसिया बना है। फाइनेंस ईयर 2023 में रूस भारत के पिग आयरन का सबसे बड़ा आयातक बना। रूस भारत का सातवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है। और रूस ने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन को अपनी नागरिकता प्रदान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया है? तो अरावली ग्रीन वॉल परियोजना, इसका शुभारंभ अभी श्री भूपेंद्र यादव ने किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं श्री भूपेंद्र यादव। इन्होंने अभी अरावली पहाड़ियों के आसपास, अरावली पहाड़ियों के आसपास यानी कि राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात, इस रीजन में इन पहाड़ियों के 5 किलोमीटर की रेंज में वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के लिए अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किसने जीता? तो मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को 7 विकेट से हराकर महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पहला महिला प्रीमियर लीग मुंबई इंडियंस ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने किसे अपना सीएफओ नामित किया है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अभी श्रीकांत वेंकटचारी को अपना नया चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नामित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं श्रीकांत वेंकटचारी और इन्हीं को रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपना सीएफओ अपॉइंट किया। अच्छा, अभी कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया। ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया। बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जे कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया। टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया और हनीवेल ने सीईओ के रूप में बिमल कपूर को नियुक्त किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने कितने उपग्रहों के साथ भारत के सबसे बड़े लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री रॉकेट का प्रक्षेपण किया? तो अभी इसरो ने 36 उपग्रहों के साथ भारत के सबसे बड़े लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री रॉकेट का प्रक्षेपण किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब इसरो इसकी स्थापना कब हुई? 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? एस सोमनाथ। कौन है? एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पेंशन योजना पर पैनल का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो एक्चुअल में है क्या, अभी भारत में सरकारी कर्मचारियों के लिए एनपीएस की व्यवस्था है, नेशनल पेंशन स्कीम। इससे पहले क्या था? ओपीएस था, ओल्ड पेंशन स्कीम। ओपीएस में क्या हुआ करता था, जो कर्मचारी का लास्ट वेतन होता था उसका 50% उसे पेंशन के रूप में दिया जाता था। एनपीएस में क्या है, सिक्योरिटी नहीं है कि कितना परसेंट मिलेगा, ये कई चीजों पर डिपेंड करता है, इसलिए कर्मचारी इसके विरोध में है। कई राज्यों में क्या हुआ है, एनपीएस से कर्मचारियों को ओपीएस पे शिफ्ट कर दिया गया है। जैसे राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, यहाँ पे एनपीएस को खत्म करके राज्य सरकारों ने ओपीएस की व्यवस्था लागू कर दी है। तो अब केंद्र सरकार ने क्या किया है, एक पैनल का गठन किया है जो इस एनपीएस में सुधार के लिए काम करेगा और इसमें क्या मॉडिफिकेशन हो सकते हैं जिससे कि कर्मचारी संतुष्ट हो जाए, इस पे काम करेगा। इस पैनल का प्रमुख टीवी सोमनाथन को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये है टीबी सोमनाथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरी G twenty framework working group की बैठक कहाँ संपन्न हुई है? तो ये अभी चेन्नई में संपन्न हुई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता है? तो आईएसएसएफ यानी कि international shooting sports federation, ISSF विश्व कप 2023 में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में मनु भाकर ने कांस्य पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये है मनु भाकर। अच्छा, ये जो आईएसएसएफ विश्व कप है ये कहां पे हुआ है? भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली दिल्ली धर्मशाला उड़ान को हरी झंडी दिखाई है? तो केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन्होंने अभी पहली दिल्ली धर्मशाला उड़ान को हरी झंडी दिखाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरी जलवायु और पर्यावरण स्थिरता कार्य समूह की बैठक कहाँ होगी? तो दूसरी जलवायु और पर्यावरण स्थिरता कार्य समूह की बैठक गुजरात के गांधीनगर में होगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड्स 2023 में जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड जीता है? तो ये जीता है मुकेश अंबानी की बेटी ईशा अंबानी ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं ईशा अंबानी। इन्होंने अभी फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड्स 2023 में जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता है? तो जम्मू कश्मीर की है आलिया मीर। इन्होंने अभी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रमुख समाजशास्त्री और वन्य जीव जानवरों के लिए काम करने वाली आलिया मीर। ये जम्मू कश्मीर की है और इन्होंने अभी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा वाना रूसेफ को एनडीबी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो डिल्मा वाना रूसेफ ये ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति हैं और अब इनको न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष चुना गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है डिल्मा वाना रूसेफ, ये ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति हैं। अब इनको एनडीबी का अध्यक्ष चुना गया। तो एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 15 जुलाई 2014 को। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? संघाई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मार्कोस पराडो ट्राइजो। कौन है? मार्कोस पराडो ट्राइजो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2024 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2024 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 6% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है? तो उत्तराखंड सरकार अभी हल्द्वानी में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में कौन मोटो जीपी का प्रसारण करेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना।
आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.